ओम शान्ती, 19 फरवरी 2023 के अव्यक्त महवाक्य पहले एक नजर मुरली के मुख्य पोईंट्स पर बाप दादा ने कहा, महान बनने का मुख्य आधार है पवित्रता को धारन करना आप सभी ने पवित्रता का व्रत भी लिया है और अपनी व्रिती भी स्रेष्ठ बनाई है सर्व आत्माओं के प्रती भाई भाई की व्रिती रखने से ही ब्राहमन महान आत्मा बने ब्राह्मन जीवन का अर्थ है पवित्र आत्मा और यह पवित्रता ही ब्राह्मन जीवन का फाउंडेशन भी है फिर बाबा ने कहा ब्राह्मनों के जीवन में भी संपूर्ण सुक्षान्ती की अनभूती ना हो अत्वा ब्राह्मन ही सर्व प्राप्तियों से सधा संपन्न ना हो तो फिर और कौन होगा? कहते भी हैं सुक्षान्ती की जिननी पवित्रता है इसलिए जब भी अतिंद्य सुक्ष वस्वीट साइलेंस का अनुभव कम होता है तो इसका कारण पवित्रता का फांडेशन कमजोर है ग्याता तो नंबर वन बन गए हैं सिर्फ एक बात में अलबेले बन जाते हो वो है स्व को सेकिंड में व्यर्थ सोजने, देखने, बोलने और करने में फुल स्टोप लगाकर परिवर्तन करना लास्ट में बाबा ने कहा संपूर्ण पवित्रता का अर्थ है सदा, संकल्प, बोल, कर्म, संबंद और संपर्क में तीन बिंदु के महत्व को धार्ण करना कोई भी ऐसी परिस्थिती आई लेकिन सेकिंड में फुल स्टोप लगाओ स्वयम को सदा हर बात में पहले ओफर करो मुझे करना है ऐसी ओफर करने वाले को तीन प्रकार की दुआएं मिलती है पहली स्वयम को स्वयम की दुआएं मिलती है और खुशी भी मिलती है दूसरी बाप दवारा दुआएं मिलना तिसरी जो भी सुरेष्ट आत्माई व्राह्मन परिवार की हैं उन्हों के दवारा भी दुआएं मिलती हैं अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार से मुरली का सार पवित्रता के दृड व्रत दवारा व्रिती का परिवर्तन आज उंचे से उंचा बाप अपने सर्व महान बच्चों को देख रही हैं महान आत्मा तो सभी बच्चे बने हैं क्यूंकि सबसे महान बनने का मुख्य आधार पवित्रता को धारन किया है किसी भी प्रकार का दृड संकल्प रूपी व्रत लेना अर्थात अपनी व्रिती को परिवर्तन करना दृड व्रत व्रिती को बदल देता है इसलिए ही भक्ती में वरत लेते भी हैं और वरत रखते भी हैं। वरत लेना अर्थात मन में संकल्प करना और वरत रखना अर्थात स्थुल रिती से परहेज करना। चाहे खान-पान की, चाहे चाल-चलन की, लेकिन दोनों का लक्ष व्रत द्वारा वृति को बदलने का है। आप सभी ने भी पवित्रता का वृत लिया और वृति स्रेश्ठ बनाई। सर्व आत्माउं के प्रती क्या वृति बनाई। आत्मा भाई-भाई हैं। ब्रदर हुड इस वृति से ही ब्राह्मन माहान आत्मा बने। यह वृत्तो सभी का पक्का है ना। ब्राह्मन जीवन का अर्थ ही है पवित्र आत्मा। और यह पवित्रता ब्राह्मन जीवन का फाउंडेशन है। फाउंडेशन पक्का है ना की हिलता है। ये फाउंडेशन सदा अचल अडोल रहना ही ब्राह्मन जीवन का सुख प्राप्त करना है। कभी कभी बच्चे जब बाप से रुहरिहान करते अपना सच्चा चाल्ट देते हैं तो क्या कहते हैं कि जितना अतिंद्रिय सुख जितनी शक्तिया अनभफ होनी चाहिए उतनी नहीं हैं। या दूसरे शब्दों में कहते हैं कि हैं लेकिन सधा नहीं हैं इसका कारण क्या कहने में तो मास्टर सर्व शक्तिमान कहते हैं अगर पूछेंगे कि मास्टर सर्व शक्तिमान हो तो क्या कहेंगे ना तो नहीं कहेंगे न कहते तो हां हैं मास्टर सर्व शक्तिमान है तो फिर कहां चली जाती है और है ही ब्राह्मन जीवन धारी नाम धारी नहीं है जीवन धारी है ब्राह्मनों के जीवन में संपूर्ण सुक शांती की अनुभूती न हो वह ब्राह्मन सर्व प्रातियों से सदा संपन्न न हो तो सिवाय ब्राह्मनों के और कौन होगा और कोई हो सकता है ब्राह्मन ही हो सकते है न आप सभी अपना साइन क्या करते हो बीके फलानी बीके फलाना कहते हो न पक्का है न बीके का अर्थ क्या है ब्राह्मन तो ब्राह्मन की परिभाशा यह है जितना और उतना शब्द क्यो निकलता है कहते हो सुखशांती की जिननी पवीत्रता है जब भी अतिंद्रिय सुख वा स्वीट साइलेंस का अनभव कम होता है इसका कारण पवीत्रता का फाउंडेशन कमजोर है पहले भी सुनाया है कि पवीत्रता सिर्फ ब्रह्मचरिय का वर्द नहीं ये व्रत भी महान है क्योंकि इस ब्रह्मचरिय के व्रत को आज की महान आत्मा कहलाने वाले भी मुश्किल तो क्या लेकिन असंभव समझते हैं तो असंभव को अपने द्रिड संकल्प दवारा संभव किया है और सहज पालन किया है इसलिए ये व्रत भी धारण करना कम बात नहीं है बाप दादा इस व्रत को पालन करने वाली आत्माओं को दिल से दुआउं सहित मुबारक देते हैं लेकिन बाप दादा हर एक ब्रह्मन बच्चे को संपुर्ण और संपन्न देखना चाहते हैं तो जैसे इस मुख्य बात को जीवन में अपनाया है असंभव को संभव सहज किया है तो और सर्व प्रकार की पवितरता को धारण करना क्या बड़ी बात है पवित्रता की परिभाशा सभी बहुत अच्छी तरह से जानते हो अगर आप सब को कहें पवित्रता क्या है इस टोपिक पर भाशन करो तो अच्छी तरह से कर सकते हो ना जब जानते भी हो और मानते भी हो फिर उतना जितना ये शब्द क्यों कौन सी पवित्रता कमजोर होती है जो सुक्षान्ती और शक्ति किन भूती कम हो जाती है पवित्रता किसी न किसी स्टेज में अचल नहीं रहती तो किस रूप की पवित्रता की हलचल है उसको चेक करो बाप दादा पवित्रता के सर्व रूपों को स्पस्ट नहीं करते क्योंकि आप जानते हो, कई बार सुन चुके हो, सुनाते भी रहते हो अपने आपसे भी बात करते रहते हो कि हाँ ये है, ये है मैज्योरिटी की रिजल्ट देखते हुए क्या दिखाई देता है कि ज्ञान बहुत है, योग की विधी के भी विधाता बन गए धारणा के विशे पर वर्णन करने में भी बहुत होशियार है और सेवा में एक दो से आगे हैं, बाकी क्या है? ज्ञाता तो नमबर वन हो गए है, सिर्फ एक बात में अलबेले बन जाते हो वो है स्वा को सेकिंड में व्यर्थ सोजने, देखने, बोलने और करने में फुल स्टोप लगाकर परिवर्टन करना समझते भी हो कि यही कमजोरी सुख की अनभूती में अंतर लाती है शक्ति स्वरूप बनने में, पबाप समान बनने में विग्न स्वरूप बनती है फुल स्टोप नहीं दे सकते, ठीक है समझते हैं का कोमा लगा देते हैं वो दूसरों को देख अश्चरिय के निशानी लगा देते हो कि ऐसा होता है क्या, ऐसे होना चाहिए वो question mark की क्यों की क्यों लगा देते हो, full stop अर्थात बिंदू, तो full stop तब लग सकता है जब बिंदू स्वरूप बाप और बिंदू स्वरूप आत्मा, दोनों की स्मृती हो, यह स्मृती full stop अर्थात बिंदू लगाने में समर्थ बना देती है, उस समय कोई-कोई अंदर सोचते भी है कि मुझे आत्मिक स्थिति में स्थित होना है, लेकिन माया अपनी स्क्रीन दवारा आत्मा के बजाए व्यक्तिव बातें बार-बार सामने लाती है, जिससे आत्मा छिप जाती है और बार-बार व्यक्ति और बातें सामने स्पस्ट आती तो मूल कारण स्वा के उपर कंट्रोल करने की कंट्रोलिंग पावर कम है। दूसरों को कंट्रोल करना बहुत आता है लेकिन स्वा पर कंट्रोल अर्थाथ परिवर्थन शक्ति को कारिय में लगाना कम आता है। बाप दादा कोई कोई बच्चों के शब्द पर मुस्कुराते रहते हैं। जब स्व के परिवत्तन का समय आता है, वह सहन करने का समय आता है, वह समाने का समय आता है, तो क्या कहते हो? बहुत करके क्या कहते कि मुझे ही मरना है, मुझे ही बदलना है, मुझे ही सहन करना है, लेकिन जैसे लोग कहते हैं न, कि मरा और स्वर्ग गया, उस मरने में तो स्वर्ग में कोई जाते नहीं है, लेकिन इस मरने में तो स्वर्ग में स्रेस्ठ सीट मिल जाती है, तो यह मरना नहीं है, लेकिन स्वर्ग में स्वराज्य लेना है, तो मरना अच्छा है ना, क्या मुश्किल है, उस समय मुश्किल लगता है, मैं गलत हूं ही नहीं, वो गलत है, लेकिन गलत को मैं राइट कैसे करूं, यह नहीं आता, रोंग वाले को बदलना चाहिए यह राइट वाले को बदलना चाहिए, किसको बदलना है, दोनों को बदलना पड़े, बदलने शब्द को अध्यात्मिक भाषा में आगे बढ़ना मानो, बदलना नहीं मानो, बढ़ना, उल्टे रूप का बदलना नहीं, सुल्टे रूप का अपने को बदलने की शक्ती है कि कभी तो बदलेंगे ही पवित्रता का अर्थ ही है सदा संकल्प, बोल, कर्म, संबंध और संपर्क में तीन बिंदु का महत्व हर समय धारण करना कोई भी ऐसी परिस्थिती आई तो सेकंड में फूल स्टोप लगाने में स्व्यम को सदा पहले ओफर करो, मुझे करना है ऐसी ओफर करने वाले को तीन प्रकार की दुआएं मिलती हैं, पहली स्व्यम को स्व्यम की भी दुआएं मिलती हैं, खुशी मिलती हैं, दूसरी बाप तीसरी जो भी सुरेष्ट आत्माएं ब्राह्मन परिवार की हैं उन्हों के दवारा भी दुआएं मिलती हैं तो मरना हुआ या पाना हुआ क्या कहेंगे पाया ना? तो फुल स्टॉप लगाने के पुरुशार्थ को वह कंट्रोलिंग पावर दवारा परिवर्तन शक्ती को तिव्रगती से बढ़ाओ अलबेलापन नहीं लाओ ये तो होता ही है ये तो चलना ही है ये अलबेलेपन के संकल्प है अलबेलापन परिवर्तन कर अलर्ट बन जाओ अच्छा, चारों ओर के महान आत्माओं को, सर्व स्रेष्ट पवित्रता के व्रत को धारन करने वाली आत्माओं को, सदास्व को सेकिन में फुल स्टोप लगाए स्रेष्ट परिवर्तक आत्माओं को, सदास्वयम को स्रेष्ट कारिये में निमित बनाने की ओफर करने वाली आ बाप समान आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते गुड मॉर्निंग शुक्रिया बाबा शुक्रिया अब है दादियों से मुलाकात बाप दादा ने कहा सभी आप लोगों को देख कर खुश ह क्यों खुश होते हैं? आप तो बाप है, कैसे समान बन सकते हैं? लेकिन जो निमित आत्माई हैं, वो तो आपके हमजिन्स है ना? तो जब वो बन सकती हैं, तो आप नहीं बन सकते. तो लक्षे सभी का संपुर्ण और संपन्न बनने का है. अगर हाथ उठवाएं कि सोलह कला बनना है या चोदह कला, तो किसमें उठाएंगे? सोलह कला, तो सोलह कला का अर्थ क्या है? संपुर्ण ना? जब लक्षे ही ऐसा है, तो बनना ही है. मुश्किल है नहीं, बनना ही है. छोटी-छोटी बातों में घबराओ नहीं. मुर्ती बन रहे हो, तो कुछ तो हैमर लगेंगे ना? नहीं तो ऐसे कैसे मुर्ती बनेंगे? जो जितना आगे होता है, उसको तूफान भी सबसे ज़्यादा क्रोस करने होते हैं. लेकिन वो तूफान, उन्हों को तूफान नहीं लगता, तोफा लगता है. ये तूफान भी गिफ्ट बन जाती है, अनभवी बनने की. तो तोफा बन गया ना? तो गिफ्ट लेना अच्छा लगता है या मुश्किल लगता है? तो ये भी लेना है, देना नहीं है, देना मुश्किल होता है, लेना तो सहज होता है. ये नहीं सोजो, मेरा ही पाल्ट है क्या? सब विघनों के अनभव मेरे पास ही आने है क्या? वेलकम करो, आओ, ये गिफ इसमें क्या? ज्यादा एक्यूरेट मूर्ती बनना है अर्थात हैमर लगना हैमर से ही तो उसे ठोक ठोक करके ठीक करते हैं आप लोग तो अनभवी हो गए हो नथिंग्नियों खेल लगता है देखते रहते हो और मुस्कुराते रहते हो दुआईं देते रहते हो टीचर्स बहा प्हले पता होता तो सोच लेते डबल फॉर नर्स समझते हो इतना तो सोचा ही नहीं था कि बराहमन बनने में भी ऐसा होता है सोच समझ कर आए हो ना या अभी सोचना पड़ रहा है अच्छा कितना भी कोई कैसा भी हो लेकिन बाप दादा अच्छाई को ही देखते हैं इसलिए बाप दादा सभी को अच्छा ही कहेंगे बुरा नहीं कहेंगे चाहे नो बुराईया हो और एक अच्छाई हो तो भी बाप क्या कहेगा अच्छे हैं या कहेंगे ये तो बहुत खराब हैं ये तो बड़ा कमजोर है अच्छा ये बड़ा ग्रूप हो गया है 21 देशों के लोग आई हैं अच्छा है हाउस फुल हो तब तो दूसरा बने अगर फुल नहीं होगा तो बनने की मार्जिन नहीं होगी अवशक्ता ही साधन को सामने लाती है अब है अव्यक्त बाप दादा की परसनल मुलाकात जिनका सार है हर कदम में पदमों की कमाई जमा करने का युग संगम युग बाप दादा ने कहा अपने को पदमा पदम भाग्यवान समझते हो हर कदम में पदमों की कमाई जमा हो रही है तो कितने पदम जमा किये हैं अनगिनत है क्योंकि जानते हैं कि जमा करने का समय अब है सत्युग में जमा नहीं होगा कर्म वहां भी होंगे लेकिन अकर्म होंगे क्योंकि वहां के कर्म का समबंद भी यहां के कर्मों के फल के हिसाब में है तो यहां है करने का समय और वहां है खाने का समय तो इतना अटेंशन रहता है कितने जन्मों के लिए जमा करना है 84 जमा करने में खुशी होती है न महनत तो नहीं लगती क्यों नहीं महनत महसूस होती है क्योंकि प्रत्यक्ष फल भी मिलता है, कि भविश्य के आधार पर चल रहे हो, भविश्य से भी प्रत्यक्ष फल अती स्रेष्ट है, सदा ही स्रेष्ट कर्म और स्रेष्ट प्रत्यक्ष फल मिलने का साधन है, कि सदा ये याद रखो कि अब नहीं तो कब नहीं, जैसे नाम है ड डबल का टाइटल बहुत अच्छा है, तो सब में डबल, खुशी में, नशे में, पुरुशार्थ में, सब में डबल, सेवा में भी डबल, और रहते भी सदा डबल हो, कंबाइंड, सिंगल नहीं, कभी डबल होने का संकल्प तो नहीं आता, कंपनी चाहिए या कंपैनियन चा कितने भी कंपैनियन करो, लेकिन ऐसा कंपैनियन नहीं मिल सकता, कितने भी अच्छे कंपैनियन हो, लेकिन सब लेने वाले होंगे, देने वाले नहीं, इस वर्ल्ड में ऐसा कंपैनियन कोई है, अमेरिका, ओस्टेलिया, अफ्रीका आदी में थोड़ा ढूंड कर आओ, मिलत क्योंकि मनुष्य आत्माईं कितने भी देने वाले बने फिर भी देते देते लेंगे जरूर। तो जब दाता कंपैनियन मिले तो क्या करना चाहिए कहां भी जाओ फिर आना ही पड़ेगा। ये सब जाने वाले नहीं है कोई कमजोर तो नहीं है । फोटो निकल रहा है, फिर आपको फोटो भेजेंगे कि आपने कहा था, कहो यह होना ही नहीं है, बाप दादा भी आप सब के बिना अकेला नहीं रह सकता. अच्छा, आज का वर्दान महावीर बन बाप का सक्षात कार कराने वाले वाहन धारी सो अलंकार धारी भव। महावीर बन बाप का सक्षात कार कराने वाले वाहन धारी सो अलंकार धारी भव। बाबा ने कहा महावीर अर्थात शस्त्र धारी, शक्तियों वपांडवों को सदा वाहन में दिखाते हैं और शस्त्र भी दिखाते हैं, शस्त्र अर्थात अलंकार, वाहन है स्रेश्ठ स्थिती और अलंकार है सर्वशक्तियां. ऐसे वाहन धारी और अलंकार धारी ही सक्षात कार मूर्त बन बाप का सक्षात कार करा सकते हैं। यही महावीर बच्चों का करतव्य है। महावीर उसे ही कहा जाता है जो अपनी उड़ती कला दवारा सर्व परिस्थितियों को पार कर ले। स्लोगन एकरस पुरुश्यार्थ दवारा उचे स्थिती बना लो तो हिमाल्य जैसा बड़ा पेपर भी रुई हो जाएगा। और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्यान होती। ये एक बहुत संसकारिता पूर्ण विडियो है जरूर देखें कोई भी मिस ना करें।